नमश्का राजनमा टीवी पर आपका स्वागत हैं मैं प्रियाम आपके साथ शारुक खान जा जाते हैं फैंस उन्हें चारो तरफ से घेल लेते हैं हाला कि एक बार एक शक्स ने शारुक के सामने उन्हें ट्रोल कर दिया था शारुक को चलते फिरते एक शक्स ने बक्वास एक्टर बता दिया था ये अन्सुनी बाद एक्टर गुलशन देवेया ने बताई है हंटर और राम लिला जैसी कई फिल्मे में दिखने वाले एक्टर गुल्शन दिवया ने शारू खान के बारे में अनकही बाते शेयर की उन्होंने एक इंटर्वियू में बताया कि अनूरा कश्चप ने मुझसे इस घटना के बारे में चलचा की थी एक शक्स उनके पास आया और शारू की तरफ इशारे करते वे कहा कि यार तू क्या एक्टर है तुझे कुछ आता नहीं है इनसे कुछ सीखो ये बात कहते वे उस वेक्टी ने अनूरा कश्चप की तरफ इशारा किया वो ट्रोलर शारुक को सला दे रहा था कि उन्हें अनुरा कश्चप जैसे डारेक्टर से कुछ सीखना चाहिए गुलशन ने आगे कहा वो शक्स चाहता था कि शारुक उनकी बात का कुछ रियेक्शन दे हाला कि उन्होंने एक शब्द नहीं बोला वे बिल्ग'll शानती से चलते रहे शारुक जैसे लोग इसी वज़े से ग्रेट की कैटेगरी में आते हैं इन्हें पता होता है कि दुनिया को कैसे हैंडल करना है शारुक पता है कि लोगों के सामने अपने आपको कैसे दिखाना है ये लोग मोटी चम्डी के बने होते हैं शारुक का लोगों से मिलने का नजरिया काफी अच्छा है इसी वज़े से आज वे बहुत बड़े स्टार है सबी लोग उनसे प्यार करते हैं गुल्चन ने कहा कि जो भी शारुक से मिलता है उनका कायल हो जाता है गुल्चन ने कहा वो मुझसे पहली बार काफी अच्छे तरीके से मिले थे गुल्चन के मताबिक शारुक से उनकी पहली मुलाकात 2011 में Film Fair Awards के दोरान हुई थी इसी के साथ बने रहे है राजनामा टीवी के साथ रहने बार